नमस्कार दोस्तों, Kanchan's World Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत ही यूनिक डिश आपको बताने जा रही हूँ। तो अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक भगोना लेंगे और उसमें लेंगे पानी एक डेढ़ से डेढ़ गिलास तक और उसे हम इंडक्शन पर रख देंगे। जब ये खौल जाए अच्छे से तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भर के तेल, रिफाइंड हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसके बाद हम डालेंगे नूडल्स। ये चाउमीन वाले noodles हैं तो इन्हें हल्का सा बस उबाल कर और इसे ढककर हम साइड में रख देंगे। ज़्यादा नहीं उबालेंगे वरना ये बहुत फिर जब सॉफ्ट हो जाते हैं ना तो ये डिश अच्छी नहीं बनेगी। तो थोड़ा हल्का सा बस एक दो उबाल आया, बस पट से इसे बंद करके ढक के रख दीजिए। उसके बाद हम इसे साइड में रख देंगे। अगर आप चाहें तो नमक भी हल्का सा डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नमक नहीं डाला है, मैं बाद में ही नमक डालूँगी। तो देखिए ये दो उबाल आ गए हैं, बस इसे हम ढककर इस स्टेज पे रख देंगे बंद करके। ज़्यादा नहीं उबालेंगे वरना ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाएँगे। तो देखिए एकदम अलग अलग खिले खिले से noodles अभी हैं, क्योंकि ये ज़्यादा गले नहीं हैं। अगर ज़्यादा उबालेंगे तो फिर ये एकदम से चिपक जाएँगे एक में, और तेल डालने से भी ये अलग अलग रहते हैं, इसलिए तेल डालना बहुत ही मस्ट है, तो तेल ज़रूर डालिएगा। तो देखिए हमारे noodles बिल्कुल पक हल्के से कच्चे हैं, मतलब उसे हम बंद करके दो मिनट के लिए रख देंगे। और उसके बाद हम इधर और तैयारी कर लेंगे। इसे हम अब बंद कर देंगे। सौ पर करके बहुत धीमा हो जाता है इंडक्शन, तो सौ पे करके इसे हल्का सा एक से दो मिनट तक रख के और बस बंद कर देंगे। इधर हमने शिमला मिर्च काट ली है, तो मैंने तीन तरह की शिमला मिर्च ली है, लेकिन कोई बात नहीं, अगर आपके पास नहीं है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप हर कलर की शिमला मिर्च लें। जो भी उपलब्ध है, जो भी सब्ज़ी आपके पास है वो आप काट के इसमें डाल सकते हैं। तो फटाफट मैंने देखिए शिमला मिर्च सारी काट ली है, तो थोड़ा ही मैं बना रही हूँ, तो ज़्यादा शिमला मिर्च नहीं काटूंगी। एक प्याज और उसे भी हम काट लेंगे बारीक बारीक। तो इसे देखिए बस इतना ही काटना है, इतना ही बड़ा बड़ा काटना है, इतना ज़्यादा भी बारीक नहीं करना है। तो आप अपने जितने भी लोग के लिए बना रहे हैं उस अकॉर्डिंग आप लीजिएगा सारा सामान, क्योंकि मैं केवल दो बच्चों के लिए, अपने बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो मैं उस हिसाब से सारा सामान ले रही हूँ। और मेरे बच्चे बहुत कम खाते हैं ये चीज़, लेकिन कभी-कभी मन हो जाता है तो मैं बना देती हूँ घर पर ही। बाहर का ज़्यादा मैं नहीं खाने देती हूँ, तो घर पे ही बच्चों को जो भी बच्चे कहते हैं कोशिश करती हूँ कि मैं उन्हें घर पर ही बना कर खिलाऊँ। तो देखिए प्याज भी मैंने काट के रख लिया है और सारी ये शिमला मिर्च वगैरह भी काट के रख ली है। तो बच्चे मेरे यही पसंद करते हैं तो मैं यही सब्ज़ी डालती हूँ। अगर आपके बच्चे जो भी सब्ज़ी पसंद करें वो डाल सकते हैं आप। तो देखिए ये noodles बिल्कुल रेडी है। अब इन्हें हम ठंडे पानी से धोएंगे।
तो ले चलते हैं सिंक सिंक की तरफ़ इसे। सब्ज़ियाँ मैंने पूरी काट के रख ली हैं और एक जाली वाली वो ले लेंगे थाली और उसमें डाल के नूडल्स ठंडे, बिल्कुल ठंडे पानी से धो लेंगे। और ये कुछ नहीं है कि आप बर्फ़ के पानी में इसे डालिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। केवल आप नल के नीचे लगा दीजिए इसे और ठंडा होने तक इसे इसी तरह धोते रहिए जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ। कोई दिक्कत नहीं है, ये नहीं, मैंने बहुत सी वीडियो में देखा है कि आप इसे बर्फ़ के पानी में डालिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप केवल नल के नॉर्मल पानी से भी आप इसे धो देंगे ना तो उतने ही अच्छे ये रहेंगे। तो देखिए बिल्कुल अलग अलग से नूडल्स हैं, बिल्कुल भी चिपके हुए नहीं हैं। इन्हें हम साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए और तब तक पानी भी इसका निकल जाएगा। तो इसे हम रख देंगे साइड में, इसी भगोने के ऊपर रख देंगे हम और ताकि पानी इसका अच्छे से निकल जाए। इधर चढ़ा देंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल दो चम्मच और दो बड़े चम्मच डाल देंगे इसमें रिफाइंड ऑयल। जब ये गर्म हो जाएगा तो सबसे पहले हम ये बिल्कुल पता है देसी स्टाइल की चाउमीन बन रही है तो इसमें जीरा डालेंगे सबसे पहले। तो आधा चम्मच जीरा डाल दिया है मैंने, उसके बाद हम डालेंगे हींग, क्योंकि बड़े हों या बच्चे हों, हींग हर खाने में ज़रूर डालिए। तो आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे हींग। उसके बाद डालेंगे हरी मिर्च, दो कटी हुई बारीक बारीक, और फिर हम जो मैंने काट के रखा था प्याज और शिमला मिर्च वगैरह सब इसी में हम डाल देंगे। ज़्यादा पकाना नहीं है, पहले प्याज को थोड़ा सा भून लेंगे और शिमला मिर्च को ज़्यादा नहीं पकाना है हल्का हल्का ही बस इसे पकाना है ताकि इसका कच्चापन चला जाए। ज़्यादा पक जाएगी तो फिर खाने में मज़ा नहीं आता है। तो थोड़ा सा कच्चापन इसे दूर करें, बस इसे कलहार लीजिए आप इसे, देसी भाषा में जो कहते हैं, या आप इसे कलहार लीजिए अच्छे से, बस इसे पकाना ज़्यादा नहीं है। तो इसे हम उलट पलट करके करके कलहार लेंगे खाली। और कितनी सुंदर लग रही है सब्ज़ियाँ, आप देखिए कलरफुल सब्ज़ियाँ देखकर ही बच्चे जो है टूट पड़ते हैं बिल्कुल खाने के लिए इस पर। और मेरे बच्चे पाँच छः महीने में एक बार इसकी फ़रमाइश करते हैं, ज़्यादा देती नहीं हूँ नूडल्स में, क्योंकि ये नुकसान भी बहुत करते हैं बच्चों को। तो आप बच्चे ज़िद करें तभी इसे दीजिए बस, वरना ये ज़्यादा नहीं देना चाहिए बच्चों को तो बिल्कुल नहीं देना चाहिए छोटे बच्चों को। उसके बाद हम इसमें डालेंगे सोया सॉस। तो दोनों बोतलें हम खोल के रख देंगे और ये आज ही नया मैंने ओपन किया है, क्योंकि मैं बहुत कम बनाती हूँ ये सब चीज़ें, सॉस भी ज़्यादा नहीं देती बच्चों को। इसके बाद हम सारा जो noodles तैयार किए थे मैंने, उबाल के रखे थे, वो हम इसमें डाल देंगे। बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, तैयारी में थोड़ा बहुत टाइम लगता है, पाँच मिनट बिल्कुल रेडी हो जाता है बन के ये। अब हम इसे, मैं ज़्यादा बनाती नहीं हूँ ना, बहुत से लोगों मैंने देखा दोनों हाथों से इसे चलाते हैं और बहुत अच्छे से बना लेते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा ये noodles वगैरह, चाउमीन वगैरह बनाती नहीं हूँ तो मैं उस तरह नहीं चला पाती, मैं अपने स्टाइल से बनाती हूँ। तो ये काली मिर्च का पाउडर है, थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच हम काली मिर्च का पाउडर डालेंगे इसमें। उसके बाद डालेंगे सोया सॉस। तो सोया सॉस को हम थोड़ा डालेंगे पहले, आधा चम्मच हम डालेंगे और अगर हमें कम लगेगा तभी हम डालेंगे इसमें, वरना ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो सबसे पहले आधा आधा चम्मच हम तो ऐसे ही नाप लेते हैं, आप आधा चम्मच नाप के डालिए दो लोगों के लिए अगर बना रहे हैं। और अगर आपको कम लगे तो आप बाद में डाल लीजिएगा, क्योंकि कम होगा तो तो आप उसे ठीक कर सकते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा हो जाएगा तो फिर आप उसे ठीक नहीं कर सकते डिश को, तो कम ही डालिए। जैसे नमक है तो कम डालिए, या सॉस है तो कम डालिए, बाद में आपको कम लगे तो आप डाल सकते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा हो जाएगा तो आप कम नहीं कर सकते। नमक की भी यही है। उलट पलट करके हम इसे खूब अच्छे से तेज़ आंच पे कला देंगे। तो देखिए कितना बढ़िया खुशबू और मज़ेदार बनी है। अब डालेंगे हम इसमें टोमेटो सॉस। तो एक से दो चम्मच आप इसमें टोमेटो सॉस भी डाल सकते हैं। दो लोगों के लिए ये मैं बना रही हूँ, उसी हिसाब से आपको बता रही हूँ। तो बस इसे ऊपर नीचे चला के अब अच्छे से कला लीजिए, रेडी हो जाएगी फटाफट। पाँच मिनट भी नहीं लगते हैं। अगर आप सारा इंतज़ाम कर दीजिए तो इसे बच्चा भी बना सकता है। तो ये देखिए दोनों बच्चे आ चुके हैं। ये छोटी बेटी है, ये कम खाती है, मेरे ऐसे ये सब नहीं चीज़ें पसंद है। बड़ी वाली तो फिर भी कभी कभी खा लेती है, लेकिन छोटी बेटी बहुत नखरीली है, तो उसे ये सब नहीं पसंद है। स्वादानुसार नमक डाल देंगे और बस इसे हम अच्छे से कलहार देंगे। छोटी वाली को मुझे प्रॉपर चीज़ें चाहिए, जैसे कि सब्ज़ी पराठा, पूड़ी सब्ज़ी, दाल चावल, रोटी सब्ज़ी। वो मैगी और चाउमीन बहुत कम खाती है। ये सब आ, मेरी बड़ी बेटी को ज़्यादा पसंद है, तो उन्हीं के लिए ये सब ज़्यादा बनता है। लेकिन थोड़ा बहुत मैं कह देती हूँ तो थोड़ा बहुत खाती है, छोटी वाली ज़्यादा नहीं खाती है मेरे यहाँ। तो बस फटाफट इसे देखिए सर्व कर देंगे। और एक बच्ची और है जो इनकी फ्रेंड है, वो भी आई है, उसके लिए भी परोसी है मैंने। तो बस तीनों बच्चों को दे दूँगी और फिर आ, सब मज़े से इसका एंजॉय करेंगे इसका। तो प्लीज़ बनाइए, खिलाइए बच्चों को। और अगर noodles नहीं पसंद तो आप आटा noodles ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।